नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका studyforcivilservices में। यूपी बजट में और union budget 2021-22 में कुछ नई स्कीम अनाउंस करी गई थी, वो वाली इस वीडियो में देने जा रहा हूँ। यूपी pcs के लिए, प्री के लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है, roaro के लिए, ahc के लिए, यूपीएसआई, लेखपाल सभी के लिए जरूर देख लीजिए इसको, ठीक है।
करने की जरूरत नहीं है, आराम से इसको देखिए। इसमें से क्वेश्चन pcs और ro दोनों में आएगा। पहली स्कीम है मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना, ठीक है। इससे देखिए नाम से ही क्लियर है कि यहाँ पे मेन, यहाँ पे एम क्या करेंगे ये लोग, एम करेंगे कि मेल न्यूट्रिशन जो महिलाओं और बच्चियों में होता है उसको टैकल करना यहाँ पे मेन एम है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या किया जाएगा कि जो भी आंगनबाड़ी केंद्र पर यहाँ पे रजिस्टर्ड है, छह माह से लेके पांच साल तक के बच्चे जो कि कुपोषित हैं, ठीक है, उनको न्यूट्रिशन की ज्यादा जरूरत है। प्लस जो ऐसी बालिकाएं हैं, बच्चियां हैं, एनीमिया से वो ग्रसित हैं, ग्यारह से चौदह साल तक की हैं और स्कूल नहीं जा पा रही हैं, उनको यहाँ पे इन दोनों वर्ग को, ये, ये दोनों का नाम याद कर लीजिएगा, मतलब ये फैक्ट है। मान लीजिए यही पूछ सकते हैं कि भैया ये किसको किसको टैकल जो है यहाँ पे करा जाएगा, किसको किसको यहाँ पे फोकस किया जा रहा है। तो यहाँ पे न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट दिया जा रहा है ड्राई राशन के अलावा। किसको किसको दिया जा रहा है, किसको किसको यहाँ पे देने की यहाँ पे एम किया जा रहा है, छह माह से लेकर पांच साल तक के बच्चे जो कि कुपोषित हैं, प्लस जो ऐसी बालिकाएं हैं जो कि ग्यारह से चौदह साल तक की हैं और स्कूल नहीं जा पा रही हैं, इन दोनों पे टारगेट किया जाएगा मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना। और इसके लिए बजट का कितना आवंटन करने की यहाँ पे करा गया है, सौ करोड़ रुपए का। दूसरा है इसकी महिला सामर्थ्य योजना। देखिए इसमें यह है कि जो ग्रामीण क्षेत्रों में जितने भी रहती हैं ऐसी महिलाएं जो कि दुग्ध उत्पादन में पार्टिसिपेट करती हैं, ठीक है, तो और जो किस, किसी ना किसी सेल्फ हेल्प ग्रुप से जुड़ी हुई हैं, उनके इंक्रीमेंट, उनके इनहेंसमेंट के लिए यहाँ पे स्कीम लाई गई है, जो कि यहाँ पे ग्रामीण क्षेत्रों में रहती हैं, उनको यहाँ पे किसी तरह से सपोर्ट किया जाएगा और उसके लिए दो सौ करोड़ रुपए के बजट की यहाँ पे प्रावधान किया गया है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दूसरी वाली स्कीम है महिला सामर्थ्य योजना, जो कि ऐसी महिलाएं हैं जो किसी तरह से मिल्क प्रोडक्शन में हैं, उनकी इनकम को, उनकी लाइवलीहुड के सोर्सेज को इनहेंस करने के लिए, इंक्रीमेंट करने के लिए ये स्कीम लाई गई है। दो सौ करोड़ रुपए यहाँ पे बजट का यहाँ पे प्रावधान। तीसरी स्कीम है अभ्युदय योजना दो हजार इक्कीस बाईस में, ये भी यहाँ पे लाई गई है। इसमें सिंपल बात यह है कि प्रदेश में जितने भी युवा आपके हैं और वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की यहाँ पे तैयारी करते हैं, तो उनको निःशुल्क कोचिंग यहाँ पे दिलाई जाएगी, उसके लिए यहाँ पे अभ्युदय योजना चालू करी गई है। देखिए इसके दोनों फैक्ट ध्यान से देख लीजिए, ये कहीं मिलेगा नहीं, कई जगह जो है गलत लिखा हुआ है, कई पेपरों ने जो समरी निकाली है। पहली बात तो अभ्युदय योजना के तहत जो है कितना बजट यहाँ पे दिया गया है, बीस करोड़ रुपए का सिर्फ दिया गया है, ठीक है। और दूसरी बात ये कि टैबलेट अभ्युदय योजना के तहत बांटे जाएंगे, मुख्यमंत्री सुमंगला योजना के तहत नहीं, ये ध्यान रखिएगा, कई जगह गलत लिखा हुआ है चीज, आप बजट की स्पीच में जाके पढ़ सकते हैं, ठीक। तो तीन ये स्कीम हो गई। चौथी हो गई आत्मनिर्भर कृषक समन्वित विकास योजना। देखिए इसका मेन चीज क्या है, इसका मेन पर्पस है किसानों की आय को डबल करना दो हजार बाईस तक, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये ध्यान रखिएगा। आत्मनिर्भर कृषक समन्वित योजना का मेन मेन क्या टारगेट है कि किसानों की आय को डबल करना दो हजार बाईस तक, ठीक है। ये क्या क्या चीजें करेगा, ये करेगा मोर जो ज्यादा प्रोडक्टिव क्रॉप्स होंगी उनको आइडेंटिफाई करेगा सारे एग्रो क्लाइमेटिक जोन में, पहली चीज तो ये हो गई भैया, प्रोडक्टिव को अगर आप चिन्हित कर लोगे तो अपने आप जो है वहां पे जो है मतलब प्रोडक्टिव अगर करेंगे तो कुल मिला के यहाँ पे प्रोडक्शन बढ़ सकता है, उसके रेट ज्यादा मिल सकते हैं, तो आय बढ़ाने में मददगार साबित होगा। तो मुख्यमंत्री ये जो आत्मनिर्भर आपकी सॉरी आत्मनिर्भर कृषक समन्वित जो विकास योजना है, इसमें क्या करा जाएगा, बेसिक टारगेट है किसानों की आय को डबल करना 2022 तक। और ये कैसे कैसे करेगा, ये करेगा आपका ज्यादा प्रोडक्टिव क्रॉप्स को यहाँ पे खोजेगा, सारे एग्रो क्लाइमेटिक जोन में न्यू टेक्नोलॉजी को प्रमोट करेगा, ये ये इन्वेस्टमेंट करेगा ताकि ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्टिविटी को इंप्रूव किया जा सके। और प्लस जो यहाँ पे इन लोगों का जितना भी यहाँ पे ये अनाज हो, जो भी यहाँ पे किसान यहाँ पे उगाते हैं, उसके लिए नई से नई मार्केट लाई जा सके। ठीक है, तो ये तीन चार चीजें ध्यान रखिएगा। पहली बात क्या, 2022 तक डबल करना है तो क्या क्या करेगा, प्रोडक्टिव क्रॉप्स पे यहाँ पे फोकस है कि इनको यहाँ पे आइडेंटिफाई किया जाएगा, नई टेक्नोलॉजी को यहाँ पे प्रमोट किया जाएगा, इन्वेस्टमेंट किया जाएगा प्रोडक्टिविटी बढ़ाने में, और नई नई मार्केट के जो है डिस्ट्रीब्यूशन डिस्ट्रीब्यूशन के नई नई मार्केट यहाँ पे खोजी जाएंगी। ये चार चीजें करी जाएंगी। वही चीजें हिंदी में लिखी। योजना के दो मुख्य घटक होंगे, प्रदेश के प्रत्येक एग्रो क्लाइमेटिक जोन में अधिक उत्पादकता वाली फसलों का चिन्हीकरण, ठीक, उत्पादकता कृषि हेतु नवीन जो है तकनीकी और निवेश को बढ़ावा दिया जाएगा, चयनित मूल्यों उत्पादों का जो है मूल्य संवर्धन किया जाएगा, विपणन के लिए आपकी बाजार तैयार करना और ब्लॉक स्तर पर कृषक उत्पाद संगठनों की स्थापना, ये सारी चीजें करी जाएंगी। कितना प्रोविजन है ये ध्यान रखिएगा, 2021-22 में ये स्टार्ट करी जाएगी। 100 करोड़ रुपए का प्रोविजन यहाँ पे दिया गया है। मुख्यमंत्री प्रवासी श्रमिक उद्यमिता विकास योजना का क्या पर्पज है कि भैया जो दूसरे स्टेट से आ रहे हैं, इसमें देखिए सिंपल बात यह है कि ये यूपी से कई जगह यहाँ पे जाते हैं ना अपना रोजगार ढूंढने, ठीक है, तो वो अगर जब वापस आ रहे हैं, जितने भी श्रमिक लोग, जितने भी लेबर क्लास जो लोग आ रहे हैं, उनको यहाँ पे उत्तर प्रदेश में अब वो वापस आ गए हैं, अपने स्टेट में वापस आ गए हैं जब, तो उनको यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के साधन देना, उनकी लाइवलीहुड चलाना, उन सब के लिए यहाँ पे ये जो है स्कीम यहाँ पे स्टार्ट करी गई है। इसके लिए 100 करोड़ रुपए का प्रावधान है, इसमें मतलब मुख्यमंत्री जी यहाँ पे मदद करेंगे। ये है मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना, 100 करोड़ रुपए इसका प्रोविजन है। इसका देखिए सिंपल पर्पज ये है कि जो जैसे प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है तो उत्तर प्रदेश में वो वाला कंपोनेंट तो है प्रधानमंत्री जो जन आयुष्मान जो योजना है, लेकिन इन्होंने अपना भी एक मुख्यमंत्री स्तर पर चलाया है, इसके लिए 100 करोड़ रुपए अलग से दिए जाएंगे। वही चीज देखिए इंग्लिश में लिखी हुई है। मुख्यमंत्री सक्षम सुपोषण योजना क्या है, मेन टारगेट मल न्यूट्रिशन को टारगेट करना वुमेन और चिल्ड्रन के लिए, ठीक है। न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट दिया जाएगा ड्राई राशन के अलावा किसको किसको दिया जाएगा, जो, जो बच्चे हैं 5 साल से नीचे और 11 से 14 साल तक की जो बच्चियां हैं जिनको अनीमिया हो चुका है, 100 करोड़ रुपए का यहाँ पे प्रावधान है। महिला सामर्थ्य योजना क्या है, मिल्क प्रोड्यूसिंग जो महिलाएं हैं उनका जो है लाइवलीहुड और इनकम को बढ़ाने के लिए 200 करोड़ रुपए का प्रावधान है। अभ्युदय योजना का क्या है कि फ्री कोचिंग दी जाएगी सारे यूथ को, किसी भी अगर कॉम्पिटिशन की तैयारी करते हैं, टैबलेट यहाँ बांटा जाएगा, 20 करोड़ रुपए का प्रावधान है। आत्मनिर्भर कृषक समन्वित योजना मेन चीज है कि जो है किसानों की आय को डबल करना, ज्यादा से ज्यादा प्रोडक्टिव क्रॉप्स को यहाँ पे आइडेंटिफाई करना, न्यू टेक्नोलॉजी प्रमोट करना और इन्वेस्टमेंट करके जो है प्रोडक्टिविटी बढ़ाना और मार्केट को डेवलप करना, ठीक है। 100 करोड़ रुपए का प्रावधान है यहाँ पे। ये फिर मुख्यमंत्री प्रवासी श्रमिक योजना, जो यूपी के जितने भी लेबर थे, वर्कर थे, वो वापस आए तो उनके लिए सेल्फ एम्प्लॉयमेंट और लाइवलीहुड के ऑप्शन देना, और जो है जितने भी यहाँ पे हैं आए हैं उनके लिए 100 करोड़ का प्रावधान है। मुख्यमंत्री जन आरोग्य योजना 100 करोड़ का है। ये वही प्रधानमंत्री जो जन आरोग्य योजना आयुष्मान भारत वाला जैसे इंडिया लेवल पे, वैसे ही इन्होंने स्टेट लेवल पे भी चालू किया है, वो वाला कंपोनेंट भी है अभी यूपी में, ठीक है। ऑल द बेस्ट है। अब आपसे दो क्वेश्चन पूछता हूँ। पहली बात तो ये कि उत्तर प्रदेश में International airport number of number of international airport कितने हैं? दूसरी बात, उत्तर प्रदेश सरकार ने कोविड 19 वैक्सीन के लिए 2021-22 में कितने रुपया का बजट प्रावधान किया है? जल्दी से बताइए।
देखिए studyforcivilservices के साथ में तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है।
Union budget 2021-22 में नई स्कीम कौन कौन सी यहाँ पे इंट्रोड्यूस कर गई है वो सारी देख लीजिए। यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट्स ये सारे एग्जाम के लिए जरूरी हो सकते हैं। इसमें यही पूछा सकता है कि पहली बात तो ये कि भैया ये किससे रिलेटेड है या फिर इसमें कितना बजट का आवंटन किया गया है। सबसे इंपॉर्टेंट स्कीम और सबसे पहली है पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। देखिए दोनों भाषाओं में लिखा हुआ है, ज्यादा कुकू नहीं, ठीक है। इसके लिए क्या है, इसके लिए आउटले किया गया है, कितना बजट यहाँ पे दिया गया है, छह सालों के लिए दिया गया है चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए का। नाम क्या है, पीएम आत्मनिर्भर स्वास्थ्य भारत योजना, सॉरी स्वस्थ भारत योजना। इसमें सपोर्ट दिया जाएगा हेल्थ और वेलनेस सेंटर को, इंटीग्रेटेड पब्लिक हेल्थ जो है लैब खोली जाएंगी यहाँ पे, ठीक है। स्वास्थ्य एवं कल्याण केंद्र को सहायता दी जाएगी, एकीकृत जन स्वास्थ्य प्रयोगशालाओं की स्थापना करी जाएगी, क्रिटिकल केयर जो हॉस्पिटल ब्लॉक्स हैं उनकी स्थापना करी जाएगी, एनसीडीसी को स्ट्रेंथन किया जाएगा, इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन पोर्टल को यहाँ पे और ज्यादा एक्सपेंड किया जाएगा। ये है बेसिक बात। बाकी ये देखिए बजट की चीज है, यहाँ पे पूरा एक एक चीज लिखी हुई है डिटेल में, ये सब मैंने डिटेल में बताया हुआ है, ठीक है। इसमें आप देख कुल मिला के क्या है यहाँ पे कि भैया ये डेवलप करेगी कैपेसिटी को, प्राइमरी हेल्थ केयर को, सेकेंडरी को, टर्सरी को, तीनों हेल्थ सिस्टम को, ठीक है। प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक देखभाल स्वास्थ्य प्रणालियों की क्षमताओं का विकसित करेगी ये, ठीक। ये इंपॉर्टेंट चीज है यहाँ पे। स्ट्रेंथन करेगी नेशनल जो इंस्टीट्यूशंस होंगे, प्लस नए इंस्टीट्यूट बनाएगी, प्लस भैया नई नई जो यहाँ पे डिसीजेज आती जा रही हैं उनके डिटेक्शन के लिए यहाँ पे प्रयास किया जाएगा कि जल्दी वो जो है डिटेक्ट करी जाए, ये सारी चीजों में सपोर्ट दिया जाएगा, ठीक है। इसमें देखिए आप लिखा हुआ है सत्रह हजार से ज्यादा रूरल और ग्यारह हजार से ज्यादा अर्बन हेल्थ और वेलनेस सेंटर को यहाँ पे सपोर्ट दिया जाएगा। इंटीग्रेटेड पब्लिक हेल्थ लैब बनाई जाएंगी सभी डिस्ट्रिक्ट में। ये पूछा सकता है कि भैया सभी डिस्ट्रिक्ट की बात हो रही है यहाँ पे, ठीक। एक जो है क्रिटिकल केयर हॉस्पिटल ब्लॉक्स बनाए जाएंगे छह सौ दो डिस्ट्रिक्ट में जितने भी इंडिया में है। एनसीडीसी यानी कि नेशनल डिसीज फॉर डिसीज, जो national centre for disease control, इसको स्ट्रेंथन किया। जो इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन पोर्टल है उसको एक्सपेंड किया जाएगा और भी काफी सारे यहाँ पे प्रयास किए जाएंगे, आप इसको पढ़ सकते हैं एक बार। मेन इंपॉर्टेंट चीज ये ध्यान रखिएगा कि भैया चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रुपए छह सालों के लिए है यहाँ पे पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। फिर नेक्स्ट स्कीम कौन सी है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मित्र स्कीम, ठीक है। नाम क्या है इसका, मित्र स्कीम। मित्र स्कीम, इसका क्या मतलब है, मेगा इन्वेस्टमेंट टेक्सटाइल पार्क्स, ठीक है। ये किससे रिलेटेड है, टेक्सटाइल वाले सेक्टर से रिलेटेड है। वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना है हमको, ठीक है, ग्लोबल चैंपियन बनना है टेक्सटाइल सेक्टर में। और बेसिक एम क्या है यहाँ पे, टारगेट क्या है, ये क्वांटिफाइड टारगेट आपको जरूर याद रखना चाहिए कि मित्र स्कीम के अंडर में यहाँ पे सात टेक्सटाइल पार्क क्रिएट करे जाएंगे तीन सालों के अंदर, ठीक है। तीन वर्षों में सात टेक्सटाइल पार्क तैयार करे जाएंगे, ये इंपॉर्टेंट चीज है। नेक्स्ट इसमें है नेशनल रेल प्लान। इसका मेन पर्पस क्या है, रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करना 2030 तक, ताकि वो सारी जरूरतें जो हैं 2050 तक की पूरी कर सकें। तो 2030 तक पर्याप्त रेल अवसंरचना के विकास का उद्देश्य है इसका, जिससे 2050 तक की प्रक्षेपित ट्रैफिक की जरूरतों को पूरा किया जा सकेगा। 2030 तक टारगेट है, ये इंपॉर्टेंट चीज याद रखनी है आपको। ऑब्जेक्टिव क्या है इसका कि जो फ्राइट सेक्टर का शेयर है वो 27% से बढ़ा के 45% कर देना, यानी कि जो यहां पे माल भाड़े में रेल के मॉडल शेयर को सत्ताईस परसेंट जो है ये वर्तमान स्तर है, इसको बढ़ाकर सत्ताईस परसेंट से पैंतालीस परसेंट करना है। दो टाइप होता है ना, एक पैसेंजर वाला, एक माल भाड़ा वाला, यानी कि जो फ्लाइट सेक्टर हो गया, सत्ताईस परसेंट से बढ़ा के पैंतालीस परसेंट। यही दो चीजें याद रखनी है। नेशनल रेल प्लान कब तक बनाना है, जो है इंफ्रास्ट्रक्चर को ठीक करना है 2030 तक, किस कहां तक के टारगेट के लिए, कि जो भी ट्रैफिक रिक्वायरमेंट 2050 तक की होंगी उनको पूरा करने के लिए। कि क्या चीज है, फ्लाइट वाला सेक्टर का शेयर कितना बढ़ाना है, सत्ताईस से पैंतालीस परसेंट करना है, बस इतनी चीज याद रखनी। फिर नेक्स्ट ये है कि जल जीवन मिशन अभी तक जो है रूरल थे, अब इसको अर्बन वाले को भी लॉन्च कर दिया गया है, ये तो बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है। ये एम किसको करेगा, चार हजार तीन सौ अठहत्तर अर्बन लोकल बॉडी को, और यहाँ पे रहने वाले 2.86 करोड़ जो हाउस होल्ड है, ठीक है, यानी कि चार हजार तीन सौ अठहत्तर शहरी स्थानीय निकायों में दो दशमलव आठ छह करोड़ जो घरेलू नल कनेक्शन के साथ सर्वसुलभ जल आपूर्ति, यानी कि क्या मतलब हो गया यहाँ पे यूनिवर्सल वाटर सप्लाई यहाँ पे एम करना है इसको, ठीक है, ये एक इंपॉर्टेंट चीज है। तो ये अर्बन एरिया में यहाँ पे यूनिवर्सल वाटर सप्लाई की जाएगी, ये इसका मेन टारगेट रहेगा सभी चार हजार तीन सौ अठहत्तर अर्बन लोकल बॉडी में, और दो टू पॉइंट एट सिक्स करोड़ जो यहाँ पे हाउस होल्ड टाइप कनेक्शन है उन सब में यूनिवर्सल वाटर सप्लाई, ये एक इंपॉर्टेंट चीज ध्यान रखिएगा। प्लस लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट का भी टारगेट यहाँ पे रहेगा, यानी कि जो तरल अपशिष्ट प्रबंधन है इसकी व्यवस्था करना है यहाँ पे, ठीक है, 500 अमृत सिटी में। और ये कैसे इंप्लीमेंट करी जाएगी, पांच सालों के अंदर करी जाएगी इंप्लीमेंट ये वाली स्कीम। कितना आउटले है ये भैया रट लेना, 2.87 लाख करोड़ का है ये। तो फैक्ट आपको क्या क्या रखने हैं समझ लीजिए। जल जीवन मिशन शहरी ये लॉन्च किया जाएगा 2021-22 में। बेसिक क्या क्या पर्पज है, यूनिवर्सल वाटर सप्लाई देनी है, लिक्विड वेस्ट मैनेजमेंट करना है, ठीक है, 500 अमृत सिटी में करना है, प्लस 4378 लोकल बॉडी में करना है, 2.86 करोड़ जो हाउस होल्ड टैप कनेक्शन में करना है, पांच सालों में करना है, 2.86 लाख करोड़ रुपए यहाँ पे इसका आउटले रहेगा टोटल। ये एक और स्कीम है, ये हालांकि बजट में नहीं करी गई थी लेकिन ये इससे पहले कर दी गई थी। इसका बेसिक पर्पज क्या है कि जो रिकॉर्ड होगा राइट्स का वो प्रॉपर्टी ओनर को दे दिया जाएगा गांव में, ठीक है। अभी तक जो है 1.8 लाख प्रॉपर्टी ओनर को बारह सौ इकतालीस विलेज में ये सब कार्ड दिए भी जा चुके हैं। तो गांव में संपत्तियों के मालिकों को अधिकार के दस्तावेज दिए जा रहे हैं, ये इंपॉर्टेंट इसका मेन चीज है, ध्यान रखिएगा स्वामित्व। ये बहुत इंपॉर्टेंट स्कीम है पीएलआई स्कीम। पीएलआई का मतलब हो गया प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। इसका बेसिक पर्पस क्या है, इंडिया की जो मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी है उनको बढ़ाना, एक्सपोर्ट को बढ़ाना, मतलब कुल मिलाकर मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर पे फोकस करके मोदी गवर्नमेंट की स्कीम आई है। 1.96 लाख करोड़ रुपए यहाँ पे अनाउंस किया गया है। तेरह की सेक्टर के लिए, सेक्टर लगातार बढ़ते जा रहे हैं। पांच सालों के लिए ये स्कीम है, 2021-22 से चालू है। तेरह सेक्टर कौन कौन से हैं एक बार आप देख सकते हैं। यहाँ पे मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग हो गया, प्लस जो है इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट हो गया, क्रिटिकल के जो है की स्टार्टिंग मटेरियल हो गया, ड्रग इंटरमीडिएटरीज हो गई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स हो गए, मैन्युफैक्चरिंग जो मेडिकल डिवाइसेस के हो गए, ऑटोमोबाइल ऑटो कंपोनेंट हो गए, फार्मास्यूटिकल जो ड्रग्स हो गए, ठीक है, स्पेशलिटी जो है स्टील हो गई, टेलीकॉम और जो नेटवर्किंग प्रोडक्ट हो गए, इलेक्ट्रॉनिक टेक्नोलॉजी प्रोडक्ट हो गए, व्हाइट गुड्स हो गए, एसी और एलईडी वाले जितने भी हैं, फूड प्रोडक्ट हो गए, टेक्सटाइल प्रोडक्ट हो गए, एमएमएफ सेगमेंट हो गए, टेक्निकल टेक्सटाइल हो गई, high efficiency solar PV module हो गए, plus advance chemistry cell ACC battery भी हो गई, ठीक। तो पीएलआई स्कीम कितने सेक्टर के लिए, तेरह सेक्टर के लिए। सेक्टर के नाम आपको बता दिए गए, इंपॉर्टेंट है ये काफी, ये ध्यान रखिएगा। पीएलआई स्कीम किस लिए है कि भैया इंडिया को ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग जो है स्थापित करना, मैन्युफैक्चरिंग ग्लोबल चैंपियन बनाना, तेरह सेक्टर के लिए है। वन पॉइंट सेवन लाख करोड़ रुपए का यहाँ पे आवंटन किया गया है पांच सालों के लिए 2021-22 से स्टार्ट करते हुए। ठीक है, इसी के साथ ये खत्म होता है। बहुत छोटू सा वीडियो था, कुछ क्वेश्चन पूछता हूं, आप जल्दी से बताइए आंसर। एफडीआई इंश्योरेंस का कितना बढ़ा दिया गया है जल्दी से बताइए कमेंट करके। आईपीओ किसका आने वाला है ये बताइए जल्दी से। डिसइन्वेस्टमेंट टारगेट कितना होगा 2021-22 के लिए जल्दी से बताइए। डीप ओशन मिशन के लिए कितना बजट आवंटन किया गया है। ठीक है, एक और चीज थी, मिशन पोषण टू बना दिया गया था, मिशन पोषण 2.0, उसमें सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम प्लस जो है ये वाला सबसे ज्यादा एलोकेशन किस स्कीम को किया गया है ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है, जल्दी से बताइए। और प्लस कितने आत्मनिर्भर यहाँ पे पैकेज लाई थी गवर्नमेंट, ये जल्दी से बताइए कमेंट करके। देखिए मिशन पोषण जो 2.0 है उसमें सप्लीमेंट्री न्यूट्रिशन प्रोग्राम को पोषण मिशन से मर्ज करके यहाँ पे इसको बनाएंगे। ठीक है, और ये 112 जो एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट हैं यानी कि आकांक्षी जिले में ये पोषणगत परिणामों में सुधार लाने के लिए पूरा ये कार्यनीति अपनाएंगे।